पर दुख का तरता या तो स्री ठाकुर जी में है या संतों में है हम लोगों को जो सत्संग मिला जानते हैं ऐसे वैसे नहीं मिला है कैसे मिला है भगवान अपनी करुणा वरी दृष्टी से हम लोगों की ओर देख रहे हैं ये विचारे हमारे इंस्वहुती जीव नजाने कितने जन्मों से दुखमे संस्रिति के चक्र में पड़े हैं अब इनका उधार होना ही चाहिए ये संकल्प भगवान ने कर लिया है इ बैटकर के कथा सुनने का सवभा कि भगवान दे रहे हैं जीव के कल्यान का संकल्प जब भगवान करते हैं तभी सत्संग का अवसर मिलता है अज सत्संग में रुची जागरत होती है जब तक सत्संग में रुची जागरत नहीं है तब तक जीव के कल्यान में संदेह ही है ऐसा समय जाजय जाएगी